Hello everyone, welcome to our YouTube channel Target for IQ. देखिएगा, टारगेट फॉर IQ की टीम के द्वारा एक new batch Madhya Pradesh CIVIL JUDGE MAINS के लिए स्टार्ट होने जा रहा है। आप सभी को पता होगा कि इंग्लिश मीडियम में तो पहले से ही स्टार्ट हो गया है, है ना, और सर ने पहले ही क्लियर कंफर्मेशन भी दे दी थी, आपको क्लियर भी कर दिया होगा। आपने देखा होगा टेलीग्राम का जो, जो पब्लिक चैनल है उसमें आप देखते होंगे कि एमपी मेंस के लिए जो कंटेंट है किस तरीके से प्रोवाइड कराया जाएगा, है ना। फर्स्ट पेपर की और थर्ड पेपर की प्रिपरेशन आपको कराई जाएगी इंग्लिश और हिंदी मीडियम दोनों में, है ना। तो उसका जो इंग्लिश मीडियम वाला बैच है वो पहले से ही स्टार्ट हो गया है और उसमें काफ़ी कंटेंट पहुंच भी चुका है। तो जो हमारा हिंदी मीडियम वाला बैच है, ठीक है, हिंदी मीडियम के जो बच्चे हैं स्पेसिफिकली जो ये बैच होगा ये सिर्फ और सिर्फ हिंदी मीडियम के लिए होगा, इंग्लिश मीडियम के लिए अलग से बैच बना हुआ है, ठीक है। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पर आपको हैंड रिटन नोट्स होंगे, ठीक है, हाथ से लिखे हुए क्वेश्चन और आंसर होंगे, ठीक है। कोई पीडीएफ होगी, जो भी पीडीएफ होगी वो कोई कंप्यूटराइज नहीं होगी, है ना, जो भी होगा हैंड रिटन होगा कि हाथ से क्वेश्चन आंसर लिखे होंगे, पीडीएफ फॉर्मेट होगा, ठीक है। फर्स्ट पेपर की और थर्ड पेपर की आपको इसमें प्रिपरेशन कराई जाएगी मध्य प्रदेश मेंस के लिए, क्लियर। और इसमें साथ में क्या होगा कि आपको क्वेश्चन आंसर प्रोवाइड कराए गए, ठीक है, क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में, इसके साथ ही आपको ऑडियो, ऑडियो फॉर्म में इसके लेक्चर भी प्रोवाइड कराए जाएंगे, ठीक है, कि आपको जिससे कि जो जो चीज़ें समझने की हैं कि अगर कोई क्वेश्चन आ गया कि गिरफ्तारी के ऊपर कोई क्वेश्चन आ गया, ठीक है, आपने पढ़ लिया कि भाई सेक्शन 41 में गिरफ्तारी के संबंध में प्रावधान दिए गए हैं, है ना, ये तो आपने पढ़ लिया, क्वेश्चन लिख भी लिया, लेकिन इसी के साथ में क्या कराएंगे हम लोग, आपको एक ऑडियो फॉर्मेट में भी देंगे, ठीक है, ऑडियो देंगे, जिससे क्या होगा कि आपने वो क्वेश्चन आंसर लिख लिए, राइट कर लिए हैं, लेकिन जब आप उसे ऑडियो को सुनेंगे तो वो कुछ चीज़ें आपके दिमाग में ऑटोमेटिकली ही सेट हो जाएंगी, ठीक है, समझ भी पाएंगे, लिख भी पाएंगे, याद भी कर पाएंगे, एक साथ तीनों काम हो जाते हैं, ठीक है। और आपने हमेशा सुना होगा कि अगर हम एक चीज़ को लिखें और साथ में पढ़ें और उसके बाद में उसी चीज़ को हम सुनें, ठीक है, तो वो चीज़ें हमें 70 से 80% तक याद रहती हैं। क्लियर है? तो इसीलिए हमने ये बैच स्टार्ट किया है। बहुत अच्छे से इसमें जो भी कंटेंट होगा वो प्रोवाइड कराया जाएगा। फर्स्ट पेपर और थर्ड पेपर की तैयारी कराई जाएगी मध्य प्रदेश CIVIL JUDGE MAINS के लिए। आपको पता ही होगा कि एमपी का जो एग्ज़ाम होगा, जिसका भी प्री क्वालिफाई हुआ है, सबसे पहले उन्हें कॉन्ग्रेचुलेशन। तो इसमें कौन-कौन से पेपर होते हैं, मैं ये इसलिए बता रही हूँ क्योंकि एमपी वालों को तो सभी को पता है जो मेंस देने वाले हैं, है ना? लेकिन इसमें जो कुछ सब्जेक्ट हैं वो ऐसे हैं जो कि अदर स्टेट में भी आते हैं, ठीक है? बेशक अभी हमारा ग्रुप नहीं चल रहा है, जैसे कि अगर यूपी जे मेंस के लिए हमारा बैच स्टार्ट नहीं हुआ है या फिर आप ज्वाइन नहीं कर पाए हैं अगर पहले हुआ है, तो आप कुछ सब्जेक्ट्स की तैयारी एमपी मेंस का पेड ग्रुप ज्वाइन करके भी तैयार कर सकते हैं। आप पहले से ही अपने मेंस के आंसर तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पर कौन कौन से सब्जेक्ट होंगे, तो देखिएगा जो पेपर वन होगा, एमपी का जो पेपर वन होता है उसमें Civil Law and procedure होता है। यहाँ पर क्या आता है कि भाई कॉन्स्टिट्यूशन लॉ ऑफ इंडिया आएगा, है ना, कॉन्स्टिट्यूशन आएगा, कोड ऑफ CIVIL procedure आएगा, ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट होगा। अब देखिए ये तीनों ही सब्जेक्ट कहाँ पर भी आते हैं, ये तीनों ही सब्जेक्ट उत्तर प्रदेश जुडिशरी में भी आते हैं, ठीक है, बिहार में भी आते हैं, उत्तर प्रदेश में भी आते हैं, और ऑलमोस्ट आई थिंक कि सभी स्टेट में ये सारे सब्जेक्ट आते होंगे। इसी के साथ कौन सा है, फोर्थ नंबर पे इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट आता है पेपर वन में, स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट आता है और लिमिटेशन एक्ट आता है, ठीक है। तो यहाँ पर बात कितने छह सब्जेक्ट की हो गई। फिर हमारा जो सेकंड पेपर आता है, देखिए इसमें प्लीडिंग एंड ड्राफ्टिंग वाला कोई पेपर होता है, है ना, तो इसकी तैयारी यहाँ पर हिंदी मीडियम में अभी तक अवेलेबल नहीं है। तो इसके बाद हम किसकी तैयारी कराएँगे, पेपर थ्री की, जिसमें क्रिमिनल लॉ और प्रोसीजर होगा। तो अगर हम बात करें दो एक्ट की, दो, दो एक्ट कौन कौन से हैं कि एमपी का अकोमोडेशन कंट्रोल एक्ट है 1961, ठीक है, एमपी लैंड रेवेन्यू कोड है 1959, ठीक है, ये दोनों एक्ट हो गए लोकल एक्ट एमपी के, क्लियर। इसके बाद में जो इसमें एक्ट आ रहे हैं वो भी ऐसे एक्ट हैं जो कि एमपी के साथ साथ अदर स्टेट में भी आते हैं, जैसे इंडियन एविडेंस एक्ट हुआ, भाई सभी स्टेट में आता है, ठीक है, और बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट है, चाहे वो सीआरपीसी हो, आईपीसी हो, कॉन्स्टिट्यूशन हो, कोड ऑफ CIVIL procedure हो, कॉन्ट्रैक्ट हो, तो ये तो ऐसे सब्जेक्ट हैं जो हमारे मेजर सब्जेक्ट हैं जो कि सभी स्टेट में आते ही आते हैं, ठीक है। इसी के साथ में इंडियन पीनल कोड आता है, फिर इसमें थर्ड पेपर में सब्जेक्ट जो फोर है वो है इंडियन पीनल कोड। फिर है भाई हमारा code of criminal procedure CrPC, ठीक है, और फिर हमारा लास्ट कौन सा आता है, यहाँ पर आता है नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट 1881, ठीक है, प्रोग्राम में लिखित अधिनियम, क्लियर। तो ये तो बात हो गई कौन क्या कि हमारे कौन कौन से सब्जेक्ट यहाँ पर आने वाले हैं, ठीक है। अब फीस कितनी हो गई, देखिए फीस है इसकी three thousand rupees paper one और पेपर थर्ड दोनों के लिए, क्लियर है, दोनों को कंबाइंड किया हुआ है, दोनों पेपर के लिए तीन हज़ार रुपये फीस है। कुछ Key features हैं, ये आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, और जो हमारा पब्लिक चैनल है Target For IQ, अगर आपने उसे ज्वाइन नहीं किया हुआ है तो आप लिंक नीचे दिया हुआ होगा, ठीक है, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ दिया होगा तो उस पर क्लिक करिएगा और उसे ज्वाइन कर लीजिएगा। क्लियर है? तो की फीचर है कि सारे सब्जेक्ट क्या कराए जाएंगे, कवर कराए जाएंगे, सारे जो नोट्स होंगे वो हैंड रिटन फॉर्म में होंगे, ठीक है। मटेरियल जो होगा, जो मटेरियल है वो क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में, पीडीएफ फॉर्म में आपको टेलीग्राम में प्रोवाइड कराया जाएगा। ऑडियो लेक्चर होंगे, ठीक है, कुछ टिप्स हैं तो वो टिप्स होंगे, ठीक है। एक एक करके सब्जेक्ट कवर कराया जाएगा। यही नहीं है कि आपको एक साथ ही आज एक क्वेश्चन किसी सब्जेक्ट का कराया, कल दूसरा किसी सब्जेक्ट का करा दिया, ऐसा नहीं होगा। आपको क्या है कि क्वेश्चन आंसर जो भी मिलेंगे कि सब्जेक्ट वाइज ही मिलेंगे, ठीक है। आप डिस्कस कर सकते हैं, आंसर चेक करा सकते हैं। कंटेंट जो होगा दोनों भाषाओं में अवेलेबल है, चाहे वो इंग्लिश मीडियम है, हिंदी मीडियम है, लेकिन मैंने आपको पहले ही बता दिया कि इंग्लिश मीडियम का पहले से चला हुआ है, अभी ये हिंदी मीडियम में स्टार्ट होने जा रहा है। क्लियर है? पता ही होगा कंटेंट जो आपको प्रोवाइड कराया जाता है वो TELEGRAM group पे कराया जाता है। ज्वाइन करने का प्रोसेस क्या है कि आप 7500110314 इस नंबर पर कॉल करके, मैसेज करके, WhatsApp करके कांटेक्ट कर सकते हैं और जो भी डिटेल्स हैं उसके बारे में जानकारी ले सकते हैं, हमारे ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद में भाई एक डेमो है, ठीक है, डेमो के क्वेश्चन कि आपको पता भी तो चलना चाहिए। चलो मैंने आपको इतनी ऊपर इतनी सारी बातें बता दी कि भाई ऐसे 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 होगा, है ना, लेकिन आपको ये भी तो पता होना चाहिए कि क्वेश्चन जो मिलेगा हमें, क्वेश्चन आंसर जो मिलेगा वो किस फॉर्मेट में मिलेगा। तो देखिएगा यहाँ पर सीआरपीसी का एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आपने सभी ने, चाहे किसी ने प्री की तैयारी की हो, मेंस की तैयारी की हो, इंटरव्यू दिया हो, चाहे कुछ भी हो, ठीक है, सभी ने ये क्वेश्चन पढ़ा ही होगा कि बेलेबल ऑफेंस और नॉन बेलेबल ऑफेंस क्या होते हैं, कि जमानती अपराध और गैर जमानती अपराध क्या होते हैं, उनमें क्या अंतर है, ठीक है, इसको स्पष्ट करना है। तो देखिएगा यहाँ पर साफ दिया गया है कि सबसे पहले हमने स्टार्ट किया कि दंड प्रक्रिया संहिता 1973 की धारा दो क के अनुसार, ठीक है, सबसे पहले हमें क्या बताना होगा कि कहाँ पर डिफाइन किया गया है। तो कहाँ पर किया गया है, टू ए में किया गया है कि बेलेबल ऑफेंस क्या है, कि बेलेबल ऑफेंस से ऐसा अपराध अभिप्रेत है जो प्रथम अनुसूची में क्या दिखाया गया हो, जमानतीय के रूप में दिखाया गया हो या तत्समय परवर्त किसी विधि द्वारा जमानतीय बनाया गया हो। क्लियर है? और जो कि अजमानतीय अपराध से भिन्न अन्य कोई अपराध हो वो क्या है, बेलेबल ऑफेंस है। इसी के साथ में हमने उदाहरण दे दिया कि कौन से ऑफेंस ऐसे हैं जो कि बेलेबल हो सकते हैं, ठीक है। जैसे कि किसी व्यक्ति को क्या कर रहे हैं हम, स्वेच्छापूर्वक चोट पहुंचा रहे हैं, सदोष रूप से अवरोधित कर रहे हैं या परिरोधित कर रहे हैं, किसी स्त्री की लज्जा भंग कर रहे हैं, मानहानि आदि, ये सारे ऑफेंस क्या है, बेलेबल ऑफेंस हैं।
इसके बाद में बात करते हैं कि नॉन बेलेबल ऑफेंस क्या होते हैं, तो ये भी कहाँ पर धारा दो के में ही जमानती अपराध के साथ में ही परिभाषित किया गया है कि जो अपराध क्या नहीं है, जमानती नहीं है, तो वो क्या होंगे भाई, अजमानती होंगे। सिंपल सी बात है, ठीक है। तो क्या है कि अजमानती अपराध के अतिरिक्त, सॉरी, जमानती अपराध के अतिरिक्त जितने भी अपराध हैं, ठीक है, जिनमें बेल नहीं मिल सकती, तो वो सारे कौन से ऑफेंस हो जाएंगे, नॉन बेलेबल ऑफेंस हो जाएंगे, अजमानती अपराध हो जाएंगे, ठीक है। तो इस प्रकार अगर हम Key features देखें, एसेंशियल देखें, तो अजमानती अपराध कौन से हैं, जो कि दंड प्रक्रिया संहिता की प्रथम अनुसूची में उल्लिखित हैं कि ये अपराध क्या है, अजमानती अपराध हैं। वहां पर एक इंडेक्स दिया हुआ है, आपने हमेशा देखा होगा, जहां पर लिखा हुआ है कि ये वाले ऑफेंस बेलेबल हैं, ये वाले नॉन बेलेबल हैं, ये शमनीय हैं, ये अशमनीय अपराध है, कंपाउंडेबल, नॉन कंपाउंडेबल, ठीक है। कौन इनका विचारण करेगा, तो ये पूरी लिस्ट बनी हुई है, ठीक है। तो जो दंड प्रक्रिया संहिता की प्रथम अनुसूची में क्या है, उल्लिखित है, वो अजमानती अपराध है, और जो तत्समय प्रवृत्त किसी अन्य विधि द्वारा जमानतीय नहीं बनाया गया है, ठीक है, वो अजमानती अपराध है। फिर है कि इस उपधारा में जो तत्समय प्रवृत्त किसी अन्य विधि द्वारा अजमानतीय बनाया गया है, ठीक है, यहाँ पर अजमानतीय है, क्लियर। इसके बाद में है इस उपधारा में दी गई जमानती और अजमानती अपराध की परिभाषा से ये बिल्कुल भी स्पष्ट नहीं होता है कि इस वर्गीकरण है तो किस मापदंड का उपयोग किया जाता है, ठीक है। तो यह बात अवश्य, लेकिन इससे क्या बात स्पष्ट हो रही है, इससे ये बात स्पष्ट हो रही है कि कोई अपराध जमानतीय होगा अथवा अजमानतीय होगा। डेफिनेशन से, ठीक है, स्पष्ट नहीं हो रहा है। स्पष्ट करने के लिए हमें क्या देखना होगा, हमें प्रथम अनुसूची को ही देखना पड़ेगा। क्लियर है। फिर कहता है कि भारतीय दंड संहिता में वर्णित अपराधों की संपूर्ण सूची क्रमवार अनुसूची में दी गई है, जितने भी ऑफेंस है और उसमें दर्शाया गया है कि किस धारा के अंतर्गत अपराध क्या होगा, बेलेबल होगा या नॉन बेलेबल होगा, ठीक है। फिर इसके कुछ मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट होंगे तो वो इस प्रकार से आपको दिए गए होंगे। क्लियर है। फिर इसके बाद में डिफरेंस देख लें, देख लेते हैं कि जम-, जमानतीय तथा अजमानतीय अपराध में अंतर। चाहे आप ज्वाइन करें हमारा पेड ग्रुप या फिर नहीं, वो आपकी मर्जी है, ठीक है। लेकिन आपको ध्यान रखना है कि आप जब भी डिफरेंस करेंगे, ठीक है, कोई भी आपके, आपको क्वेश्चन आए अंतर वाला, तो आप वन साइड एक पार्ट लिखेंगे, सेकंड साइड दूसरा पार्ट, और बीच में लाइन खींच के उसने, उसके बाद में ही आप उस आंसर को दीजिएगा। इससे अच्छा इफेक्ट पड़ता है किस पर, टीचर पर भी, चेक करने वाले पर भी, और उस पर उसे समझ में बहुत अच्छे से आ जाता है। और जब उसे समझ में आ जाएगा तो वो नंबर भी आपको जरूर देगा, ठीक है। तो यहाँ पर जमानती अपराध और अजमानती अपराध के बीच में अंतर दे दिए गए हैं, ठीक है। इसके बाद में केस लो अगर है मोस्ट इंपोर्टेंट है और आवश्यक लगता है तो उसे भी क्या कर दिया गया, हमने यहाँ पर उसे भी डाल दिया, उसे भी साथ में लगा दिया, जिससे कि थोड़ा सा और इम्प्रेशन क्या टीचर पर बहुत अच्छा प्रभाव पड़े और वो एक नंबर हमें कम से कम और ज़्यादा बढ़ा दें, ठीक है। हेडिंग वाइज है, देखिएगा आप।
जो भी होगा हेडिंग वाइज होगा, ठीक है, आपको इजीली समझ आ जाएगा, ठीक है। तो अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको डिटेल दे दी गई है और सर को आप कॉल करके ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you so much.